महाभारत में द्रोणाचारिय अर्जुन को धनू विर्धा में सर्वश्रिष्ट बनाना चाहते थे। इस वज़ा से गुरु द्रोण ने एकलावे को ज्ञान देने से मना कर दिया था। इसके बाद एकलावे ने द्रोणाचारी की मूर्ती बनाए और उस मूर्ती को गुरु मान कर धनू विर्धा का अभ्यास करने लगा। लगतार अभ्यास करने से वो भी धनू विर्धा सीख गया। एक दिन पांडो और कौरव राचकुमार गुरू द्रोन के साथ शिकार के लिए पहुँचे राचकुमार का कुट्टा एकलवे के आस्रम में जा पहुँचे और भोकने लगा कुट्टे के भोकने से एकलवे को अभास करने में परिशानी हो रही थी तब उसने बाणों से कुट्टे का मुह बंद कर दिया एकलवे ने इतनी कुशलता से बाण चलाया कि कुट्टे को बाणों में से किसे परकार की चोट नहीं लगी जब कुट्टा को गुरू द्रोन ने देखा तो धनु विर्धा का ये कौशल देखकर डंग रह गए तब बाण चलाने वाले की खोच करते हुए वे एकलवे के पास पहुँच गए गुरू द्रोन को लगा कि एकलवे अर्जुन से स्रिष्ट बन सकता है तब उन्होंने गुरू दक्षिणा में उसको अंगुठा मांग लिया था और एकलवे ने अपना अंगुठा काटकर गुरू को भी दे दिया अंगुठे बिना भी एकलवे धनु विर्धा में दक्ष हो गया था एकलवे हिरणय धनु नामत निशाद का पुत्र था उसके पिता स्रिंगे वर राज्य की राजा थे उनके मृत्य के बाद एकलवे राजा बना उसने निशाद भीलो की सेना बनाई और अपने राज्य का व्यस्तारिक प्रचलित किया एक प्रचलित कथा किया अनुसार एकलवे क्रिश्न को शत्रु मानने वाले जराशंग के साथ मिलक गया था जारसंग की सेना ने उस तरफ से उस मत्थुरा पर आकर्मन भी किया एकलवे ने यादो सेना के अधिकतर युद्धाओं को मार दिया था क्रिश्ण जानते थे अगर एकलवे को नहीं मारा गया तो महाभारत युद्ध में कैकोरों की ओड़ से लड़ेगा और पांडों के ओए लिए परिशानी बढ़ा सकता है स्रिक्रिश्ण और एकलवे के बीच युद्धुआ जिसमें एकलवे मारा गया एकलवे के बाद उसका पुत्र कितुमान राजा बना महाभारत में कितुमान कोरों की सेना की ओड़ से पांडों से लड़ा था इसका वद्ध भीम ने किया था